Bihar उन राज्यों में से एक है जहां सबसे ज्यादा सिविल सर्वेंट भारत मां की सेवा में समर्पित है। इसी bihar के सपूत जो राज्य और प्रदेश की सेवा करने की चाह रखते हैं, उन्हीं फ्यूचर ऑफिसर्स के लिए testbook एक माध्यम बनने जा रहा है। Testbook launches BPSC super coaching by Bihar's super teachers. India के सुपर टीचर्स के साथ अब होगा bpsc क्रैक। डाउनलोड करो testbook app.
Hello guys, good afternoon, welcome to the testbook Bihar. और मैं APS आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म testbook पर। सो जल्दी से आ जाइए फटाफट, सेशन को ज्वाइन करिए और स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास आज testbook bihar। फटाफट आ जाइए बेटा, एक बार बता दीजिए मुझे कि ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं आप लोगों का। Is the audio video clear और नॉट? जरा बताएं जल्दी से बेटा कि ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं है, एक बार बता दीजिए मुझे, फिर मैं आगे बढ़ूँ। गुड आफ्टरनून सभी को, सभी लोगों को good good afternoon. Good afternoon Ankita बेटा, good afternoon Bushra, good afternoon. चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। Very good, everything clear Bushra, Ankita, good afternoon. तो बढ़ते हैं हम लोग science के आज के एक नए क्लास की तरफ। और हम लोगों का जो, जो चल रहा है क्लास हम लोगों का तीन बजे, ये चल रहा दो बजे चल रहा है हम लोगों का, कितने science की क्लास चल रही है। डेली कितने बजे होती है बेटा? दो बजे होती है। दो बजे आपकी क्लास डेली होती है। और चैनल का नाम हमारा कौन सा? testbook bihar है, राइट। testbook bihar है हमारी हमारी क्लास डेली चलती है, ठीक है। तो इस वक्त आप टाइम को नोट कर लीजिए कि दो पी एम पर आपको क्या हो जाना है, डेली क्या हो जाना है, अवेलेबल हो जाना है। कितने बजे? दो पी एम पर आपको अवेलेबल हो जाना है testbook bihar पर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपका नोटिफिकेशन आते रहें। और इसी के साथ साथ में आप टेलीग्राम जो ग्रुप है आपका APS sir testbook, APS sir testbook नाम का टेलीग्राम ग्रुप है हमारा, इसको भी क्या करिए ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे क्लास का लिंक, क्लास के पीडीएफ सब कुछ आपको अवेलेबल अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है बात। चलिए बढ़ते हैं, सब कुछ सही चल रहा है। गुड आफ्टरनून, का हाल बा, बढ़िया बा कि ना? अरे कैसन बा बतावा, बढ़िया बा कि नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो तो हमारा ये क्लास हमारी चल रही है आज के, देखते हैं इधर। और ये हमारा testbook सुपर कोचिंग है, इनकी तरफ से हमारी क्लास चल रही है। तो आप लोग भी सुपर से भी ऊपर अपनी तैयारी रखिए और जल्दी से क्या करिए एग्जाम निकालिए। इसी के साथ साथ में testbook का जो पास है, अभी आज के लिए आपके पास बेहतरीन मौका है। आप लोगों ने अगर testbook का पास नहीं खरीदा है तो अगर आज आप खरीदते हो तो आपको बारह महीने की जगह पर आपको वैलिडिटी मिलेगी कितने की, अठारह महीने की, अठारह मंथ की वैलिडिटी मिलने वाली है। आप जाइए, अभी आपके पास का लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा होगा, इसको आप परचेस कीजिए। और यहाँ पर मेरा Coupon Code जो है APS पास, इसको भी आप लगा लीजिएगा, दस परसेंट ऑफ आपको और मिल जाएगा। मतलब तीन सौ निन्यानवे की जगह पे आपको पे करना पड़ेगा तीन सौ साठ और मिलेगा आपको अठारह महीने की वैलिडिटी मिलेगी। कितने की मिलेगी? अठारह महीने की। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं दोस्त, और ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, जैसा कि बता चुका हूँ, APS sir testbook के नाम से, इसको आप ज्वाइन करिए। यहाँ पे आपको क्लास की पीडीएफ, क्लास का लिंक सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। चलो बढ़ते हमारे पहले सवाल की तरफ। Ampere is a unit of, ampere जो होती है वो किसकी यूनिट होती है? एकदम बढ़िया बा, चलिए चौकस बा, है चौकस बा। चलिए ampere is a unit of, ampere किसकी एक इकाई होती है? मैग्नेटिक फील्ड की होती है, इलेक्ट्रिकल चार्ज की होती है, लाइट इंटेंसिटी की होती है, इलेक्ट्रिक करंट की होती है। तो हम लोग को सबको पता है एम्पियर किसकी यूनिट होती है, ये हमारी इलेक्ट्रिकल करंट की होती है। किसकी होती है? इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट होती है हमारी कौन सी? एम्पियर, जिसको हम लोग ए से डिनोट करते हैं। किससे करेंगे? ए से करेंगे। अरे बचुआ, बुशरा फातिमा, बी नहीं होगा ना आंसर, बी नहीं ना होगा। होगा क्या आपका? इलेक्ट्रिक चार्ज नहीं होगा, तो कुलाम्ब होता है। ये क्या होता है? कुलाम्ब होता है, यानी कि सी से डिनोट करते हैं, ठीक है बात। ये कुलाम्ब होगा, ये हमारा एम्पियर नहीं ना होगा। आगे बढ़ती है, चलिए अगला सवाल यहाँ से आता है कि what is the unit of the radioactivity, radio धर्मिता का मात्रक क्या होता है? ऐसे बोलते हैं ना, रेडियो धर्मिता का मात्रक क्या होगा? मेगावोल्ट होगा, क्यूरी होगा, बीबर होगा, या फिर कार्क होगा? क्या होगा जरा बताइए। तो बताएं आपको, सबसे पहले तो आप आंसर दे रखा है Curie, Bieber and the Cork. और रेडियो धर्मिता की बात करें, रेडियो एक्टिविटी की बात करें, तो उसकी खोज करने वाले कौन थे? बेकरल थे, बेकरल थे, जिन्होंने क्या की, इसकी खोज की। किसकी? रेडियो धर्मिता की खोज की। तो सबसे पहले यूनिट तो आपकी हो जाती है। इसके दो साल के बाद, टू साल के बाद, दो ईयर के बाद क्या हुआ, हमारी एक क्यूरी थी, मैरी क्यूरी, मैरी क्यूरी नाम की हमारी मैडम है, मैरी क्यूरी। इन्होंने क्या किया, दो एलिमेंट खोजे। क्या खोजे? दो एलिमेंट खोजे, दो तत्व खोजे, जो क्या करते थे, रेडियो एक्टिव हुआ करते थे। वो दो तत्वों का नाम बताइए जरा। रेडियो एक्टिविटी की इन्होंने क्या की खोज, खोज नहीं की थी, इन्होंने क्या किया था, दो ऐसे एलिमेंट खोजे थे, दो तत्व खोजे थे, जो कि क्या हुआ करते थे, हमारे रेडियो एक्टिव हुआ करते थे। इन्हीं के नाम पर आपकी क्यूरी भी हो जाएगी, एक यूनिट आपकी बेकरेल भी हो जाएगी। और आपको बताया जरा जल्दी से, देखें कौन आंसर देता है। एनीवन, अंकिता सिंह, पीहू और हमारी Bushra Fatima, madam Curie, Marie Curie, Anil भाई बताइए फटाफट। Radium and the polonium, very good Abhay बेटा। रेडियम और पोलोनियम की क्या की उन्होंने खोज की, दो एलिमेंट जिसको बोलते हैं रेडियम और पोलोनियम। क्या बोलेंगे? रेडियम और पोलोनियम की क्या करते हैं ये खोज करती हैं, जिसी वजह से उनको श्रेय दिया जाता है। किसका? मैडम क्यूरी, मैरी क्यूरी को इनकी यूनिट का नाम दिया जाता है। ये दो यूनिट और होती हैं, कोई बताएगा मुझे? इसके अलावा दो यूनिट और होती हैं जैसे रेडियो एक्टिविटी नापी जाती है। पहले तीसरी यूनिट लिखिएगा यहाँ पर, तीसरी होती है रदरफोर्ड, रदरफोर्ड होती है, रदरफोर्ड लिख दीजिएगा, रदरफोर्ड भी होती है। रदरफोर्ड ने भी आपका रेडियो एक्टिविटी के बारे में काफी कुछ बोला हुआ है, रदरफोर्ड। और चौथी हो जाएगी रोएंटजन, रोएंटजन हो जाएगी चौथी, चौथी हो जाएगी रोएंटजन हो जाती है, रोएंटजन, रोएंटजन हो जाएगी। तो ये आपके क्या हो गया यहाँ पर आंसर हो गए, Rutherford, Roentgen, Becquerel and the Marie Curie, ये चार आपके यूनिट हो जाएंगे, ठीक है बात। वेरी गुड, यहाँ पर रियान ने आंसर दिया, वेरी गुड बच्चा रियान, बहुत बढ़िया आपने आंसर दिया, सही दिया एकदम से, बिंदास।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यहाँ से आता है कि what should be the angle for throw of any projectile to achieve maximum vertical range. अधिकतम ऊर्ध्वाधर परास प्राप्त करने के लिए किसी भी प्रक्षेप को फेंकने के लिए कोण क्या होगा? मतलब अगर आप ऐसे कोई भी चीज़ ऐसे फेंक रहे हैं तो फेंकते टाइम पर आपका क्या होगा? अगर ऐसे मान लीजिए फेंका आपने तो फेंकते टाइम पर आपका एंगल जो होना चाहिए वो कितना होना चाहिए जिससे कि आपका क्या हो जाए, मैक्सिमम हाइट तक जाए। तो आपका हो जाएगा आपका नब्बे डिग्री। कौन सा हो जाएगा? नब्बे डिग्री पे फेंकोगे तो मैक्सिमम हाइट तक जाएगा। बोलो हाँ या ना? क्लास डेली होती है पीहू जी, एकदम से क्लास डेली होती है पीहू जी। पैंतालीस डिग्री आंसर लगाएंगे, अच्छा पैंतालीस लगाएंगे, पैंतालीस तो रेंज के लिए होता है। सवाल पढ़िए क्या बोल रहा है, सवाल आपसे बोल रहा है, क्या बोल रहा है यहाँ से सवाल बोल रहा है हाइट के लिए, मैक्सिमम हाइट। अरे भाई जब इसको ऐसे करके ऊपर फेंकोगे एकदम से तभी तो आपको ऊपर जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? अगर आप सोचो कि मैक्सिमम रेंज के लिए फेंको तब पैंतालीस डिग्री होगा। बोलो हाँ या ना? वर्टिकल है ना, वर्टिकल बोला कि अरे भाई, अरे भाई क्या कर रहे हो, देखो क्या बोला आपका, जब वर्टिकल रेंज पूछी ना, वर्टिकल रेंज की बात की जा रही है यहाँ पर, राइट, वर्टिकल रेंज की बात की जा रही है, तो वर्टिकल रेंज कितने पे हो जाएगी, कितने पे होगी जरा बताइए। हाँ दूर गिराने के लिए पैंतालीस डिग्री होगा, दूर गिराने के लिए पैंतालीस होगा, ऊपर ज्यादातर फेंकने के लिए क्या हो जाएगा, ये ऊपर फेंकने के लिए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा नाइन्टी डिग्री। समझो बात को, तो ये हो जाएगा रेंज के लिए, हाई मैक्सिमम रेंज के लिए हो जाएगा, मतलब ये हॉरिजेंटल रेंज होती है, इसको क्या बोलते हैं, हॉरिजेंटल रेंज बोलते हैं। क्या बोलेंगे, हॉरिजेंटल रेंज बोलेंगे बाबू। बढ़िया, बोलो हाँ या ना? अरे बोलिए, अरे बताइए कि सही बात है कि नहीं है। वेरी गुड, नब्बे डिग्री। यहाँ पे सब लोग मैक्सिमम लोग चकमा खाते हैं, बता रहा हूँ, गलती आपकी नहीं है। नाइन्टी परसेंट लोग जल्दबाजी में लगा के चले आते हैं पैंतालीस डिग्री, आगे देखते भी नहीं है। ऐसी गलती आप लोग बहुत लोग कर, बहुत लोग करते हैं, ठीक ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, the body can only move when the force of friction, जब घर्षण बल कितना होगा तब पिंड गति कर सकता है। अब देखो बबुआ, यहाँ पे अगर ऑब्जेक्ट लगा हुआ है और यहाँ पे अगर फोर्स जा रहा है तो आपका मान लीजिए फोर्स लग रहा है, पीछे आपकी फ्रिक्शन लग रही है, और जब मान लीजिए कि एफ इक्वल टू कितना हो जाएगा, एफ हो जाएगा, तो ये बॉडी किस पे होगी, रेस्ट पर होगी। अगर जो फ्रिक्शन है ये आपकी लेस देन होगी जब किससे, फोर्स से, तब ये मोशन में होगी, तब कहाँ हो जाएगी, ये मोशन में आ जाएगी, आगे की तरफ जाएगी। अगर ये यही फ्रिक्शन आपका ग्रेटर देन फोर्स हो जाएगा तो बॉडी ये मूव नहीं करेगी, क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन की वजह से मूव नहीं करती है। बोलो हाँ या ना? ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, ओहो हो, ग्रेटर देन लगाएंगे, सी आंसर लगाएंगे। अर्चना, अर्चना कुमारी जी, सी कैसे हो जाएगा, आंसर दीजिए फटाफट। लेस देन होगा ना, जो फोर्स अप्लाई कर रहे होंगे इससे अगर लेस देन होगा, आरोपित बल से कम होगा, तभी ना ऑब्जेक्ट आगे जाएगा, तभी ना ऑब्जेक्ट आगे जाएगा। अब मान लीजिए जैसे कि मैं यहाँ पे ऐसे करके रखा हुआ, सपोज that क्या हुआ है, ये मान लीजिए क्या हमारा ये कोई ऑब्जेक्ट है, मान लीजिए, मान लेते हैं ऑब्जेक्ट है, या ऐसे करके इसको मान लेते हैं। चलिए इसको मान लेते हैं कि ऑब्जेक्ट है ये, ठीक है, ऑब्जेक्ट मान लीजिए, और ऐसे कर मान लीजिए रखा हुआ है ऐसे करके। अब अगर मान लीजिए इसको नीचे आना है तो अभी इसको यहाँ पे जो फ्रिक्शन लग रही है ये ज़्यादा है, इसका जो फोर्स लग रहा होगा इस साइड में एम जी साइन थीटा, वो फोर्स क्या हो रहा है यहाँ पर कम है। लेकिन जैसे मैं इसका क्या करूँगा, एंगल ऐसे बढ़ाऊंगा, जैसे मैं एंगल बढ़ाऊंगा थीटा की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी, थीटा की वैल्यू बढ़ेगी, जैसे वैल्यू बढ़ेगी ये गिर जाएगा, समझ गए। तो फ्रिक्शन से ज़्यादा क्या लग गई, फोर्स लग गई है, क्योंकि जब मैं इसको ऐसे रख रहा हूँ, ऐसे रख रहा हूँ, तो यहाँ पे देख सकते होंगे आप जो, जो यहाँ पे जो कंपोनेंट लगता है फोर्स का वो ज़्यादा एम जी साइन थीटा, इस तरफ लगेगा एम जी साइन थीटा, इधर लगेगा M G cos theta. Sine ninety की वैल्यू कितनी होती है, मैक्सिमम होती है, और जैसे भी साइन की हम क्या करेंगे वैल्यू बढ़ाएंगे तो फ्रिक्शन की वैल्यू क्या हो जाएगी, फ्रिक्शन से ज़्यादा जाना चाहिए, इसको और उठाएंगे गिर जाएगा, ठीक है बात। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए तो आंसर क्या हो जाएगा, less than the applied force होना चाहिए, less than the applied force या आरोपित बल से कम होना चाहिए, बोलो हाँ या ना। चलिए आगे बढ़ते हैं इधर अगले सवाल की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है बेटा, क्या आएगा देखेंगे कि material in the super conducting state, अतिचालक अवस्था में पदार्थ जो हो जाएंगे वो कैसे होते हैं, पैरामैग्नेटिक होंगे, डायामैग्नेटिक होंगे, या फिर फेरोमैग्नेटिक होंगे, या फिर एंटी फेरोमैग्नेटिक होंगे, जरा बताइए। पैरामैग्नेटिक होंगे, डायामैग्नेटिक होंगे, फेरोमैग्नेटिक होंगे, और क्या हो जाएंगे, प्रतिलौह चुंबकीय होंगे, जरा बताइए। चलिए बताएं जल्दी से बेटा फटाफट। अब ये आपको समझा दूंगा, आप लोगों को पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक जिसको भी समझ में ना आया हो आज तक तो वो यहाँ पे आ जाए, मैं चैलेंज देता हूँ, अगर इसके बाद अगर आप भूल के दिखा दो तो मेरा नाम अमित प्रताप सिंह नहीं। चलिए आइए जल्दी से, para ferro and the para, सबने आंसर दिया बेटा। फेरो कौन सा होगा, डायमैग्नेटिक होगा, देखिएगा material in the super conducting state में कैसे हो जाते हैं ये, डायमैग्नेटिक हो जाते हैं या फिर प्रतिचुंबकीय हो जाते हैं। सुपर कंडक्टिंग स्टेट में कैसे हो जाएंगे ये, डायामैग्नेटिक होते हैं। वेरी गुड, क्या हो जाएगा, डायामैग्नेटिक हो जाएंगे। यहाँ पर आंसर दिया कितने लोगों ने, अनिल लेगा ने सही आंसर दिया, सिर्फ अनिल लेगा, ठीक है बात। चलो अब देखो यहाँ पर क्या होते हैं बेटा, देखो अगर पैरामैग्नेटिक की बात करें, देखो पैरामैग्नेटिक नोट करिएगा, पैरामैग्नेटिक हो जाते हैं, पैरामैग्नेटिक होता है एक, ठीक है बात। इसके अलावा क्या हो जाता है, डायमैग्नेटिक होता है, डायामैग्नेटिक होता है, बोलो हाँ या ना, डायामैग्नेटिक होता है, और एक होता है आपका फेरोमैग्नेटिक। ये तीन वर्ड आपके होते हैं जो कि आपके मैग्नेटिज्म को क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं, ठीक है बात। इसको बोलेंगे पैरामैग्नेटिक को बोलते हैं अनुचुंबकीय, ये क्या हो जाता है, अनुचुंबकीय हो जाएगा, अनुचुंबकीय हो जाएगा, ठीक है बात। आगे बढ़ते हैं इधर, और डायमैग्नेटिक की बात करें तो कैसा हो जाएगा, ये प्रतिचुंबकीय हो जाएगा, प्रतिचुंबकीय हो जाएगा, प्रतिचुंबकीय हो जाएगा, प्रतिचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय हो जाएगा, प्रतिचुंबकीय। और इसकी बात करें फेरो की बात करें तो कैसा हो जाएगा, फेरो की बात करें प्रति लौह चुंबकीय, प्रति लौह चुंबकीय, ठीक है। अब देखो सिंपल बात बताएं आप लोगों को, जो फेरोमैग्नेटिक होगा ये तो वो सब्सटेंसेस होते हैं, तो वो एलिमेंट होते हैं जो कि आपके लो, आपकी चुंबक की तरफ आकर्षित होते हैं, बोलो हाँ या ना। ऊपर आपको पैरा दे रखा है और डायमैग्नेटिक दे रखा है। पैरो का मतलब होता है अनुचुंबकीय और प्रतिचुंबकीय होता है। आपने एक चीज पढ़ी होगी अनुकूल और प्रतिकूल, पढ़ा है आपने, अनुकूल और प्रतिकूल।
अनुकूल और प्रतिकूल, आपने दो शब्द पढ़े हिंदी में नहीं पढ़े, जरा बताइए। अनुकूल और प्रतिकूल आपने दो शब्द पढ़े हिंदी में कि नहीं पढ़े, जरा बताइए। पहले हिंदी वाले समझ लीजिए। अनुकूल और प्रतिकूल आपने दो शब्द पढ़े हैं कि नहीं पढ़े, जरा बताएं फटाफट, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, फिर आप बोल नहीं पाओगे कभी भी जिंदगी में। चलिए, अनुकूल और प्रतिकूल आपने दो शब्द पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं? दानिया खान पढ़े होंगे आप लोगों ने। अनुकूल परिस्थितियां क्या होती हैं? अनुकूल का मतलब होता है कि अनुचुंबकीय का मतलब हो जाता है ऐसे पदार्थ, ऐसे एलिमेंट जो कि क्या हो जाए, चुंबक के पास आने पर क्या होते हैं, चुंबक से जुड़ जाएंगे। चुंबक के पास आने पर चुंबक से जुड़ जाते हैं, चुंबक से दूर जाने पर क्या हो जाएंगे, चुंबक से दूर हो जाते हैं। मतलब ये एक स्पेशल कंडीशन में क्या हो जाएंगे, चुंबक से चिपक जाते हैं, तो क्या हो जाएगा आपका, अनुचुंबकीय हो जाएगा। और प्रतिचुंबकीय मतलब क्या होता है, प्रतिकूल परिस्थितियां, मतलब परिस्थितियां एकदम से विपरीत हो गई आपके, तो चुंबक की अगर विपरीत परिस्थितियां हो जाएंगी, ऐसे पदार्थ जो कि चुंबक से नहीं ना चिपकते हैं उनको क्या बोलेंगे हम लोग, डायमैग्नेटिक बोलेंगे। और फेरो का मतलब ही यही होता है कि चुंबक से चिपकने वाले पदार्थ, बोलो हाँ या ना। फेरो का मतलब ही यही होता है चुंबक से चिपकने वाले पदार्थ, तो ये फेरोमैग्नेटिक हो जाएंगे। बोलो आई बात समझ में? पहले ये बताइए अनुकूल प्रतिकूल समझ में आया कि नहीं आया, जरा बताइए, बोलो हाँ या ना। Archana Kumari, Bushra Fatima and the Daniya Khan, Pihu, Abhay, R K Alais और मिस बी बी एस फार्मर, समझ में आया कि नहीं आया चीज? अनुकूल मतलब क्या हो जाएगा, जो अनुकूल हो चुंबक के, प्रतिकूल मतलब जो क्या हो जाए, प्रतिकूल हो जाए, दूर हो जाए। ठीक है बात। चलिए अब देखो इसको ऐसे समझो, अब मीनल भाई आपसे समझाता हूँ, देखिए इधर। अब जब किसी से डर लगता है, डाया से क्या हो जाएगा, डाया से मान लीजिए क्या हो गया, डाया से हो गया आपका डर, डाया से क्या हो गया, डर हो गया। ध्यान से समझिएगा, डाया से डर हो गया। कुछ लोग ऐसे हो जाते हैं कि जब आप जो आपके पास आने से क्या हो जाते हैं, डरते हैं, और जब पास आने से डरेंगे तो क्या आपसे चिपकेंगे? जब पास आने से डरेंगे तो क्या आपसे वो चिपकेंगे कि नहीं चिपकेंगे? नहीं चिपकेंगे। जो डा से क्या हो जाएगा, डर हो गया, जो डरेंगे वो आपसे क्या करेंगे, चिपकेंगे नहीं। क्या करेंगे, चिपकेंगे नहीं, ये नहीं चिपकेंगे। डायामैग्नेटिक, डा से क्या हो गया, डर हो गया। बोलो आई बात समझ में। फिर आएगा आपका कौन सा, पैरा आएगा। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जैसे ही आपके पास आएंगे वैसे ही आपसे चिपकने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। पैरा से क्या हो गया आपका, पास हो गया। पैरा से मतलब पास में, पैरा से मतलब पास में। तो कुछ ऐसे आपके एलिमेंट होंगे जो जैसे ही आपके पास में आएंगे आपसे चिपकने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। तो जैसे ही आपके मैग्नेट पास में लेके जाओगे तो पैरामैग्नेटिक क्या करते हैं, हमारे से चिपकने की कोशिश करेंगे, इनको पैरामैग्नेटिक होते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो हमेशा परमानेंट चिपकने के मूड में रहते हैं, इनका यही होता है कि चलो जब मौका मिले तब क्या ले लें, हमसे फेरे ले लें। क्या ले लेंगे, फेरे ले लें। फेरे मतलब होता है शादी कर लें, और एकदम चिपके रहेंगे परमानेंट, जिंदगी भर चिपक जाएंगे। तो ऐसे को क्या बोलेंगे हम लोग, फेरोमैग्नेटिक बोलेंगे, जो परमानेंट चुंबक बन जाएंगे। मतलब फेरे लेने के बाद तो आदमी परमानेंट चुंबक तो बन ही जाता है, परमानेंट चुंबक बन जाएगा। तो ये फेरे मतलब फेरे से क्या हो गया आपका, फेरोमैग्नेटिक हो गया। यहाँ से आप ऐसे करके इसको समझ सकते हैं, राइट। चलिए वेरी गुड, ठीक है, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं। I think ये समझ गए होंगे आप लोग, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखेंगे यहाँ से क्या आता है कि the weight of a body at the centre of the earth is. पृथ्वी के केंद्र पर एक निकाय का वजन जो होता है वो कितना होता है? पृथ्वी के केंद्र पर, हाँ तो चिपकाना चाहिए ना, चिपकाएंगे क्यों रियान भैया, क्यों चिपकाएंगे?
चलिए बताइए जरा, पृथ्वी के केंद्र पर एक निकाय का वजन क्या होगा? तो जब अर्थ के सेंटर पे जाओगे, यहाँ पे जाओगे तो जी की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। जब जी की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो वेट इक्वल टू क्या होता है, एम जी हो जाएगा, यानी कि एम इंटू जीरो। तो जो भी मास होगा यहाँ पे वेट कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। पृथ्वी के सेंटर पे कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, शून्य होगा, शून्य होगा, जीरो होगा, बहुत बढ़िया, शून्य होगा, जीरो होगा, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन आपका अगला आता है यहाँ से कि the angle between the force and the displacement for negative work will be, ऋणात्मक कार्य के लिए बल और विस्थापन के बीच का कोण क्या होगा? ऋणात्मक कार्य के लिए बल और विस्थापन के बीच का कोण कितना होगा? तो आपको पता होना चाहिए पहले फार्मूला किसका, वर्क का, कार्य का। तो कार्य का फार्मूला होता है बेटा क्या, एफ डॉट एस। और ये जो डॉट प्रोडक्ट होता है इसको जब हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, F into S cos theta. बोलो हाँ या ना, F into S cos theta हो जाएगा। नोट करिएगा यहाँ पर। तो कॉस थीटा की अगर बात वैल्यू हम बात करें तो कॉस जीरो कितना हो जाता है, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन होती है। कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है आपकी, वन बाई रूट टू होती है। कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो जब कभी भी थीटा आपका ग्रेटर देन जीरो डिग्री रहेगा और लेस देन कितना रहेगा, नाइन्टी डिग्री रहेगा, तब कॉस की वैल्यू क्या हो जाती है, पॉजिटिव होती है। ऐसे याद कर लो, जब थीटा आपका जीरो से नाइन्टी डिग्री बीच में रहेगा तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पर कॉस थीटा कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। बोलो हाँ या ना। जब थीटा आपका नब्बे डिग्री से ज़्यादा होगा और लेस देन कितना हो जाएगा, वन एट्टी डिग्री होगा, तो अब क्या हो जाएगा, फोर्स की वैल्यू कैसी हो जाएगी, तब फोर्स की वैल्यू कैसी होगी बेटा, आपकी निगेटिव हो जाएगी। तब क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, क्योंकि कॉस थीटा नब्बे डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री के बीच में कैसा रहता है, नेगेटिव रहता है। कैसा रहता है, नेगेटिव रहता है, याद रखिएगा। अब या हम अगर मैथ की बात करें, यहाँ पर अगर मैं कोऑर्डिनेट बनाऊँ, ऐसे अगर आपके क्या बनाऊँ, कोऑर्डिनेट बनाऊँ, तो आपका ये पहला क्वाड्रेंट होता है, ये दूसरा क्वाड्रेंट होता है, ये तीसरा क्वाड्रेंट होता है और ये चौथा क्वाड्रेंट होता है। पहले क्वाड्रेंट की बात करें तो कॉस थीटा जो रहता है वो कैसा रहता है, कॉस थीटा कैसा रहता है, ये रहता है हमारा, हमारा पॉजिटिव रहता है। दूसरे क्वाड्रेंट की बात करूं तो कॉस थीटा कैसा रहेगा, नेगेटिव रहेगा, नेगेटिव। या फिर मैं इसका ग्राफ बनाऊं, या फिर मैं इसका ग्राफ बना लेता हूं मैथ के अकॉर्डिंग। अगर मैथ में इसके ग्राफ की बात करें तो ग्राफ कैसा बनेगा कॉस थीटा का, यहाँ पे देखिएगा कॉस थीटा ग्राफ आपका कुछ यूं बनता है। कैसे बनेगा आपका, ये बनता है, ये आप, आपका आ जाएगा वन से लेकर और यहाँ आ जाएगा आपका माइनस वन, और ये आपका कितना हो जाएगा पाई बाई टू हो जाएगा, यानी कि नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। यहाँ पे बात करें तो थ्री पाई बाई टू हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर डिग्री हो जाएगा। यहाँ पे बात करें कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। यहाँ पे बात करें कितना हो जाएगा तीन सौ साठ डिग्री हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा दो सौ सत्तर। बोलो हाँ या ना। तो जब यहाँ पर देखेंगे कॉस थीटा जीरो से नाइन्टी तक आ रहा है तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगी, क्योंकि जीरो से वन की तरफ जा रहे हैं। नीचे देखेंगे तो नब्बे से लेकर कितना दो सौ सत्तर तक, मतलब यहाँ भी निगेटिव होगा और यहाँ भी निगेटिव होगा। यहाँ पे बात करेंगे तो कितना हो जाएगा इस जगह पर, यहाँ पे पॉजिटिव होगा। बोलो आई बात समझ में, आई बात समझ में नहीं आई, जरा बताइए।
कोऑर्डिनेट से समझा सकते हैं? अब कैसी बात कर रहे हो भाई, आईआईटी क्वालिफाई किया हूँ, मजाक की बात थोड़ी ना है, तो आपको कैसे समझना है, इसे समझा दूं, ग्राफ से समझा दूं, कोऑर्डिनेट से समझा दूं। अब इसका जो बनता है ना, इसका जो, इसका जो बनता है इसी ग्राफ से बनता है आपका ये, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आएंगे तो वैल्यू देखिए पॉजिटिव में है कि नहीं है, 90 डिग्री तक ये पूरा ग्राफ कहाँ जा रहा है, पॉजिटिव वाले में जा रहा है नहीं जा रहा है, तो क्या हो जाएगा बेटा, ये पॉजिटिव हो जाएगा। इसमें देखिए नब्बे से एक सौ अस्सी, ये वैल्यू यहाँ से जीरो से माइनस में नेगेटिव जाएगी नहीं जाएगी, तो नेगेटिव हो गया। एक सौ अस्सी से दो सौ सत्तर गया यहाँ से, तो ये आपका कैसा जाएगा, यहाँ से आपका कैसा जाएगा बेटा, थर्ड वाले क्वाड्रेंट में नेगेटिव जाएगा कि नहीं जाएगा। और ये आपका दो सौ सत्तर से तीन सौ साठ यहाँ पर जाएगा तो ये भी कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा नहीं हो जाएगा, जरा बताइए। इससे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन इस सवाल का नहीं है। लोग यहाँ पर छोड़ देते हैं, आपको बोल देते हैं कि भाई थीटा जब जीरो हो जाएगा और लेस देन नाइन्टी हो जाएगा तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा, और थीटा आपका आपका एक नब्बे से एक सौ अस्सी जाएगा तो ये नेगेटिव हो जाएगा। इतना बता के लोग छोड़ देते हैं, इसके आगे कोई नहीं बताता है कि आखिर ये वैल्यू जो आ रही है ये आ कहाँ से रही है, तो आती कहाँ से, आपके यहाँ से आती है, इस जगह से आती है। ठीक है बात, चलिए आगे बढ़ते हैं। पढ़ाता जीएस हूँ लेकिन मैथ भी आप पढ़ सकते हो। चलिए, कोई फायदा नहीं है, अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, फायदा बहुत है बेटा, अभी आपको एहसास है नहीं कि क्यों क्यों फायदा नहीं है। चलिए आगे देखते हैं, which of the following waves are used by the common TV remote control. निम्न में से कौन सी तरंग सामान्य टीवी के रिमोट कंट्रोल के द्वारा उपयोग में ली जाती है? रेडियो वेव के द्वारा, अल्ट्रावायलेट वेव के द्वारा, इंफ्रारेड या अल्ट्रासोनिक। तो रिमोट में कौन सा होता है बेटा, सबको पता है, इंफ्रारेड होता है। अवरक्त तरंगे होती हैं, इंफ्रारेड तरंगे होती हैं। ठीक है बात, इंफ्रारेड या अवरक्त तरंगे हो जाएंगी। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये समझ में आया कि नहीं समझ में आया, ये बताओ। कॉस थीटा वाला समझ में आया? अब आपसे सिर्फ 90 की वैल्यू बात नहीं है, आप एक सौ अस्सी पे भी बता दोगे, दो सौ सत्तर पे भी बता दोगे, तीन सौ साठ पे भी बता दोगे। ठीक है बात, चलिए आगे बढ़ते हैं। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। The atmosphere is heated mainly by, वायुमंडल मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? इंसुलेशन के द्वारा, कंडक्शन के द्वारा, रेडिएशन के द्वारा या फिर कन्वेक्शन के द्वारा। किसके द्वारा वायुमंडल जो है हमारा सबसे ज्यादा गर्म होगा, जरा बताइए। वेरी गुड भाई आर के अलाइज। चलिए, वायुमंडल मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? आय इंसुलेशन के द्वारा, कंडक्शन के द्वारा, रेडिएशन के द्वारा, कन्वेक्शन के द्वारा, जरा बताएं। सी आंसर आ रहा है रेडिएशन। देखो यार ध्यान से समझना इसको। ये रहा हमारे सूरज बाबा रहे, ये कौन रहे हमारे सूरज बाबा रहे, और ये हमारी कौन रही, पृथ्वी माँ रही, पृथ्वी माँ रही। ठीक है बात, पृथ्वी माँ है, धरती माँ है हमारी। ठीक है बात, आगे बढ़ते हैं। सूरज, अब यहाँ से बोलेंगे ये क्या है, पृथ्वी माँ का वातावरण है। ये क्या है, वातावरण है। इसको क्या बोलेंगे, वातावरण या एटमॉस्फेयर बोलेंगे। क्या बोलेंगे, वातावरण या एटमॉस्फेयर बोलेंगे। ठीक है बात, आगे बढ़ जाते हैं। चलिए, अब सूरज ने क्या किया, गर्मी छोड़ी। अब यहाँ पर ना सॉलिड है, ना आपका लिक्विड है, ना आपका गैस है, तो जब सॉलिड लिक्विड गैस यहाँ पर तीनों नहीं है स्पेस में, तो सूरज से जो हीट आएगी, जो आपकी गर्मी आएगी, वो पृथ्वी तक पहुंचेगी किस माध्यम से? रेडिएशन के द्वारा। यहाँ तक ध्यान से ध्यान से पढ़िएगा, ये आपको समझाने जा रहा हूँ, इसके बाद आपका कोई सवाल गलत नहीं होगा। यहाँ पर ना सॉलिड है, ना लिक्विड है, ना गैसेज है, यहाँ से जो हीट जा रही है वो जाएगी किसके द्वारा? यहाँ पर जाएगी, वो जाएगी आपकी रेडिएशन के द्वारा। मतलब रेडिएशन जहाँ पर होता है, जहाँ पर ना कोई सॉलिड होगा, ना कोई लिक्विड होगा, ना कोई गैस होगी। ठीक है बात, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रेडिएशन हो गया, यानी कि इसको क्या बोलेंगे? विकिरण बोलेंगे। अब जैसे ही ये हीट पहुंचेगी किसके अंदर? एटमॉस्फेयर के अंदर। इस एटमॉस्फेयर में क्या होगा? एयर होगी, एयर के साथ साथ में क्या होगा? मॉइस्चर पाया जाएगा, मतलब नमी होगी, तो लिक्विड भी होगा। एयर होगी और लिक्विड होगा। तो एयर और लिक्विड में हीट को ट्रांसफर होने के लिए जो मीडियम चाहिए होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? कन्वेक्शन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? कन्वेक्शन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? कन्वेक्शन बोलेंगे, या उसको बोलेंगे हम लोग संवहन बोलेंगे। तो पूरे एटमॉस्फेयर में जो सूरज की हीट पहुंचेगी, जिससे एटमॉस्फेयर एटमॉस्फेयर गर्म होगा, उसको क्या बोलेंगे हम लोग? कन्वेक्शन बोलेंगे या संवहन बोलेंगे। बोलो हाँ या ना? क्योंकि लिक्विड और गैस, लिक्विड और गैस में जो हीट ट्रांसफर होती है वो कन्वेक्शन के थ्रू होती है। अब यहीं पे देखो, जैसे ही ये पृथ्वी को टच करेगा, पृथ्वी भी क्या होने लगेगी? गर्म होने लगेगी। पृथ्वी भी क्या होने लगेगी? गर्म होने लगेगी। आप सबको पता है कि यहाँ पर सिलिका होगा, एल्यूमिनियम होगा, मतलब ये पार्ट जो पृथ्वी कैसा होगा? सॉलिड होगा। तो सॉलिड में जब हीट पहुंचेगी, कैसी पहुंचेगी? सॉलिड में हीट पहुंचेगी तो सॉलिड जो गर्म होता है वो कंडक्शन के थ्रू होता है, मतलब ये चालन के थ्रू होगा। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सॉलिड जो गर्म होगा, यहाँ पर ये वाला पार्ट कंडक्शन से होता है, यानी कि जो मेटल गर्म होगा या सॉलिड गर्म होगा वो कंडक्शन से होगा, या बोले तो चालन से होगा, चालन से होगा। बोलो आई बात समझ में, ठीक है। अब पृथ्वी गर्म हो तो जाएगी, पृथ्वी गर्म होने के बाद खुद को ठंडा भी करेगी, तो पृथ्वी ने जो हीट ली है इस हीट को फिर से छोड़ेगी, तो यहाँ तक तो कंडक्शन से हीट आएगी, लेकिन जैसे ही फिर हीट किसकी यहाँ आएगी, ऐसे करके यहाँ पे आएगी, ये फिर से किस प्रोसेस से होगा? कन्वेक्शन से होगा, क्योंकि पृथ्वी जो हीट छोड़ रही है, कर तो रेडिएट रही है, लेकिन हीट जो ट्रांसफर हो रही है, हो रही है वो किससे हो रही है? कन्वेक्शन से हो रही है। इसके बाद जब वापस जाएगा तो फिर से रेडिएशन होने लगेगा, ये फिर से रेडिएशन होगा। तो इस पूरे प्रोसेस में हमने ये देखा कि हमारा जो एटमॉस्फेयर है ये गर्म किससे हो रहा है, ये गर्म हो रहा है किससे? कन्वेक्शन से हो रहा है। किससे हो रहा है ये? कन्वेक्शन से हो रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? संवहन इज द करेक्ट आंसर। बोलो हाँ या ना? संवहन is the correct answer, convection is the correct answer. बोलो आई बात समझ में? अरे समझ में आया कि नहीं आया? अरे बताइए जरा, बताइए, बोलिए, समझ में आया कि नहीं आया? आया ना समझ में? चलिए आगे आया। कोनो डाउट तो नहीं है इसमें? अगर अभी भी डाउट है दोबारा बता दीजिए, फिर बता दूंगा मैं आपको। चलिए रियान, क्या डाउट है बेटा? आगे बढ़ते हैं, चलिए कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल देखते हैं इधर। An optical fibre is made up of, optical fibre किसका बना होता है? ऑप्टिकल फाइबर की बात करें तो ये फैक्चुअल सवाल है, इसमें कुछ भी दिमाग आप लोगों को नहीं लगाना है, सिंपल सिंपल लिख दीजिएगा। सिलिकॉन डाइऑक्साइड का होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड का बना होता है आपका ऑप्टिकल फाइबर बना होता है। ऑप्टिकल फाइबर में किसके प्रिंसिपल पे काम करता है? Total internal reflection, total internal reflection से पे काम करता है आपका कौन सा? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करेगा हमारा कौन? हमारा ऑप्टिकल फाइबर। बोलो हाँ या ना? ऑप्टिकल फाइबर किस पे काम करेगा? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर। बहुत ही सुंदर। आगे बढ़ते हैं। Fuse wire used in the electrical instrument is made up of. बिजली के उपकरणों में प्रयुक्त होते हैं फ्यूज वायर। घर में देखा होगा आप लोगों ने कि आपका बोर्ड लगा होगा यहाँ पर इस जगह पर, और इसी बोर्ड में आपका मीटर लगा होगा, और मीटर के जस्ट बाहर एक छोटा सा ऐसे करके दो तीन ऐसे ये लगे होंगे। ये क्या होते हैं? फ्यूज होते हैं। ये क्या होते हैं? फ्यूज होते हैं। इनका काम क्या होता है? फ्यूज वायर प्योर जिंक के बने होंगे, प्योर लेड के बने होते हैं, या alloy of the lead and the tin होता है, alloy of the lead and the zinc होता है। तो जो फ्यूज वायर बने होते हैं वो लेड और टिन के बने होते हैं। किसके बनते हैं? लेड और टिन के बने होते हैं, याद रखिएगा। अब देखो, अब यहाँ पर जैसे मान लीजिए यहाँ पर ऐसे करके ये लगा हुआ है और यहाँ पर एक वायर लगा होगा ऐसे करके, ये फ्यूज वायर होता है। तो जब कभी भी आपकी लाइट आएगी तो लाइट आपकी यहाँ से घुसेगी इस तरफ से और इससे होकर जाएगी। मान लीजिए इसकी कैपेसिटी कितनी है, मान लीजिए 220 वोल्ट है या मान लीजिए 300 वोल्ट है। 300 वोल्ट की हमको क्या चाहिए? हमको लाइट चाहिए यहाँ से, इससे ज़्यादा नहीं चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा जाएगी तो घर में हमारा फ्रिज फूक जाएगा, टीवी फूक जाएगी, सब कुछ हमारा फूक जाएगा। तो होता क्या है कि हम ऐसा फ्यूज वायर लगाते हैं कि जिसका रेजिस्टेंस कैसा होता है, रेजिस्टेंस कैसा होता है, रेजिस्टेंस इसका लो होता है, रेजिस्टेंस कैसा हो जाता है, रेजिस्टेंस लो होता है ताकि, और मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, हाई होता है। मेल्टिंग नहीं, रेजिस्टेंस भी हाई होगा, मेल्टिंग पॉइंट भी हाई होगा। हाँ, रेजिस्टेंस भी हाई होता है, हाई होगा, रेजिस्टेंस भी हाई होगा और मेल्टिंग पॉइंट भी हाई होगा। जैसे ही वोल्टेज क्या हो जाएगी, जैसे ही वोल्टेज इसमें ज़्यादा बढ़ेगी, बढ़ने पर रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और जब रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंस क्या करेगा, रेजिस्टेंस क्या करेगा बेटा, इसको करंट को क्या करेगा, रजिस्ट करेगा, रजिस्ट करेगा तो हीट करेगा, हीट करेगा तो मेल्टिंग पॉइंट होने की वजह से क्या हो जाएगा, मेल्टिंग पॉइंट होने की वजह से क्या हो जाएगा, पिघल जाएगा। और जब पिघलेगा तो पिघलने के बाद क्या हो जाएगा, ये टूट जाएगा, हमारे अप्लायंसेस बच जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते चलिए। तो ये होता है आपका फ्यूज वायर होता है, फ्यूज वायर लगाया जाता है किसको लिए, कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखेंगे कि what are the element fluorine, chlorine, bromine and the iodine and the actinide commonly known as. Fluorine, chlorine, bromine, iodine को आमतौर पर किस रूप में जाना जाता है? एक्टिनाइड बोलेंगे, ट्रांजिशन एलिमेंट बोलेंगे, हाइलोजन बोलेंगे। तो ये जो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन है, ये ग्रुप सत्रह के एलिमेंट है, ग्रुप सत्रह के एलिमेंट है, जिसकी वैलेंसी कितनी होती है, वैलेंसी इसकी माइनस वन होती है, याद रखिएगा। और ये क्या कहते हैं बेटा, इनको हाइलोजन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाइलोजन कहा जाता है। क्या कहा जाएगा? हाइलोजन इनको कहा जाएगा। C is the correct answer. ये इतने खतरनाक होते हैं, इतने खतरनाक होते हैं ये हाइलोजन्स, जहां भी जाते हैं, जहां भी जाते हैं उसके ऊपर जहां भी बैठते हैं उसको अपनी तरफ खींच लेते हैं। जैसे कि अगर मैं ओजोन डिप्लेशन की बात करूं, यहाँ पर ओजोन डिप्लेशन की बात करूं तो ओजोन डिप्लेशन के लिए कौन सी गैस ज्यादा जिम्मेदार है बताइए। ओजोन डिप्लेशन के लिए कौन सी गैस ज्यादा जिम्मेदार है? आपने कई बार पढ़ा होगा, पेपर में पढ़ा होगा, न्यूज में पढ़ा होगा, आप लोगों ने कई बार किताबों में पढ़ा होगा कि ओजोन डिप्लेशन के लिए कौन सी किताबें आपकी ज्यादा, किताबें बोल रहा हूँ, कौन सा आपका एलिमेंट ज्यादा जिम्मेदार होगा। पढ़ा आप लोगों ने कुछ? क्लोरोफ्लोरोकार्बन पढ़ा है, हाँ या ना? क्लोरोफ्लोरोकार्बन पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? सीएफसी पढ़ा है? सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हाँ सी एफ सी एस पढ़ा होगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन पढ़ा होगा। इसमें पाई जाती है क्लोरीन। इसमें क्या होती है? क्लोरीन होती है, क्लोरीन होती है, क्लोरीन होती है सी एल माइनस। ये क्या करते हैं? ये फ्री रेडिकल के जैसे काम करते हैं, फ्री रेडिकल के जैसे काम करते हैं। अब ये जैसे ही क्या करेगा, क्लोरीन का एक, एक एटम, ओनली एक एटम, हजारों लाखों ओजोन के एटम को ब्रेक कर देता है। कैसे? जैसे ही पहुंचेगा ओ थ्री के पास में, तो ओ थ्री भैया पहुंचा सी एल के पास में, बोलेगा ठीक है हम तो इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अब इलेक्ट्रोनेगेटिव है, हमें तुम्हें क्या चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो एक ऑक्सीजन को खींचेगा अपनी तरफ, इसको ब्रेक कर देगा, ये कैसे बन जाएगी, ओ टू में बन जाएगी, और यहाँ पर ओ का आपका एक फ्री इलेक्ट्रॉन और बन जाएगा, ये फ्री रेडिकल बन जाएगा, ए ओ फिर से रिएक्ट करेगा, तो ये भी तोड़ रहा है और ये भी तोड़ रहा है, रिएक्शन बनेगी किससे, जिसमें ओ थ्री कन्वर्ट हो जाएगा, किसमें आपका ऑक्सीजन में कन्वर्ट होगा, और बाद में फिर ये वाला जो ये ओ है ना, ये भी आपका ओ थ्री से मिलेगा, ओ से मिलेगा, और आखिरी में ये O two plus O two करके क्या करेगा, इसको तोड़ देगा। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ओजोन डिप्लेशन बोलते हैं, कि जब आपकी ओजोन जो है ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाती है या फ्री रेडिकल इसको ब्रेक कर देते हैं, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, ओजोन डिप्लेशन बोलेंगे। ठीक है बात। चलिए I T jam M S C की प्रोफेशन करना ठीक है, हाँ आर के कर, कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप कर लीजिए इसकी और बढ़िया से कॉलेज ले लीजिए, पहुंच जाइए वहाँ पर, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं इधर, अगला सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है इधर कि chemical name of the baking soda. Baking soda है तो मैं पहले करा चुका हूँ, सोडियम क्या बोलेंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट हो जाएगा। आपका कौन सा हो जाएगा, chemical name of the baking soda N A H C O three, ये आपका क्या हो जाएगा, इसको बेकिंग सोडा बोलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़िए। आर के एल आई या यूपीएससी ठीक है या आईआईटी ठीक है। देखो यार सिंपल सी बात है, आईआईटी एक टेक्निकल आपका कोर्स है, आप इसको कोर्स को कर लोगे, दो साल बाद आपको कहीं ना कहीं बढ़िया जॉब मिल जाएगी या कहीं प्लेस्ड हो जाओगे। यूपीएससी जो है आपका एक कंपटीशन का कोर्स है और यूपीएससी करने के लिए आप कभी भी इन दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते। यूपीएससी डिफरेंट थिंग और IIT is a different thing. UPSC आपका जॉब के लिए जिसमें हर साल सात आठ सौ लोग आपका क्वालिफाई होते हैं, अगर आपको बाकी में करना है आप अपने जीवन के दो तीन साल अपने दे सकते हैं और उसके बाद आपके पास कोई बैकअप है कि अगर मान लीजिए कुछ नहीं होता तो समथिंग is there. और यूपीएससी करोगे तो पीसीएस वगैरह या और भी एग्जाम अगर टारगेट कर रहे हो तो आप दे दो, तो आप यूपीएससी का करो, क्योंकि bpsc दे लोगे उसके बाद आप यूपी पीसीएस दे सकते हो और एग्जाम दे सकते हो, तो आप करिए। ठीक है, आगे बढ़िए। चलिए, German silver is alloy of, German चांदी किसका मिश्र मिश्र धातु होती है? जर्मन सिल्वर, जर्मन सिल्वर किसकी अलॉय होती है? अलॉय होती है बेटा किसकी? कॉपर की होती है। इसमें क्या पाया जाता है? कॉपर पाया जाता है। जर्मन सिल्वर में सिल्वर पाई नहीं जाती है, गोल्ड नहीं पाया जाता, आपका पीतल भी नहीं पाई जाएगी, कॉपर का अलॉय होता है कौन सा आपका? जर्मन सिल्वर। ठीक है बात, चलिए आगे बढ़िए, आगे बढ़ते हैं। हाँ आई I T बाद में यूपीएससी करने ही आते हैं, सही बात है। आगे देखते हैं कि the separation of two immiscible liquids can be done based on the difference in their. दो स्थिर तरल पदार्थों को पृथक्करण उनके किसके अंतर में आधार पर किया जा सकता है? उनके मास के आधार पर, उनके वॉल्यूम के आधार पर, उनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के आधार पर या उनकी डेंसिटी के आधार पर। किस बेसिस पर आप दोनों को क्या कर सकते हैं, पृथक कर सकते हैं, जरा बताइए।
बताएं बेटा जल्दी से फटाफट। तो बेटा देखिएगा डेंसिटी क्या होती है। डेंसिटी मान लीजिए आपने क्या किया, ये आपका क्या है, यहाँ पर तेल है, ऑयल है, ऑयल और वाटर है। ऑयल और वाटर अगर है तो इनकी डेंसिटी क्या होती है, अलग अलग होती है। जो लाइट डेंसिटी होगी वो ऊपर आ जाएगा, लाइट डेंसिटी वाला क्या आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा, और जिसकी हाई डेंसिटी होगी मतलब ज़्यादा डेंसिटी हो जाएगी वो नीचे आ जाएगा। मतलब जो गाढ़ा होगा और जो पतला होगा दोनों को अलग कर सकते हैं डेंसिटी के माध्यम से। डी आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Very good Dania Khan, Abhay and the Ankita Singh, very good, बहुत सुंदर। आगे बढ़ते हैं इधर कि anthropology is the study of, anthropology जो होती है किसकी स्टडी होती है, तो भाई human and the human society, human and the human society की जो, जो आपकी क्या हो जाती है स्टडी हो जाएगी, उसको क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, एंथ्रोपोलॉजी बोलते हैं। एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी मतलब हो जाएगा आपका मानव और मानव समाज। ठीक है बात, आगे बढ़ते हैं। चलिए मैंने आपसे बोला था कि जितनी भी स्टडी है ये सारी याद कर लीजिएगा। याद करिए आपने, होमवर्क दिया था मैंने कि एक पेज में बैठिएगा, जितनी भी स्टडी है उनको क्या करिएगा, याद कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला सवाल आता है कि what type of the tissue is blood, रक्त किस प्रकार का ऊतक है, उपकला ऊतक है, तंत्रिका ऊतक है, कंकाल ऊतक है या कनेक्टिव टिश्यू है, किस प्रकार का ऊतक है हमारा ब्लड। तो ब्लड को हम लोग क्या बोलते हैं इसको बेटा, कनेक्टिव टिश्यू बोला जाता है। क्या बोला जाएगा इसको, कनेक्टिव टिश्यू बोला जाएगा, संयोजी ऊतक इसको कहा जाता है। क्या कहा जाएगा, संयोजी ऊतक या कनेक्टिव टिश्यू इसको कहा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। मतलब एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन को कौन कनेक्ट करता है, ब्लड करता है। मिनरल को एक जगह से दूसरे का कौन पहुंचाता है, ब्लड पहुंचाता है। बॉडी में आपके कोई ड्रग्स को कहाँ पहुंचाएगा, ब्लड पहुंचाएगा। ऑक्सीजन को कौन पहुंचाता है, ड्रग पहुंच, ब्लड पहुंचाता है। तो ब्लड आपका एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन, मतलब हर जगह पर क्या हुआ है, फैला हुआ है, इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, कनेक्टिव टिश्यू कहा जाता है। Right, D is the answer. आगे बढ़ते हैं। The walls of the large intestine absorb, बड़ी आंत की दीवारें जो होती हैं क्या अवशोषित करती हैं, बड़ी आंत की दीवारें क्या अवशोषित करेंगी, पानी अवशोषित करती हैं, डाइजेस्टेड प्रोटीन अवशोषित करती हैं, डाइजेस्टेड फूड को अवशोषित करेंगी, एब्जॉर्ब करेंगी, या फिर सेलुलोज को एब्जॉर्ब करेंगी, किसको एब्जॉर्ब करती हैं आपकी बड़ी आंत की दीवारें, बताएं। चलिए पहला आंसर दे रहे हैं आप लोग वाटर को, पानी को, वेरी गुड। दानिया ने पानी दिया है, रेहान ने डाइजेस्टिव प्रोटीन दिया है, डाइजेस्टिव फूड दिया है, किसी ने सॉल्ट दिया, किसी ने कुछ दिया है, तो आंसर हो जाएगा आपका पानी। देखो होता क्या है मैं बताऊं आपको, सिंपल सिंपल ध्यान से सुनिएगा। आपका ऊपर माउथ है, ऊपर आपके आपका मुंह है, आपका मान लीजिए माउथ है, यहाँ से आपने क्या खाया, खाना खाया, मान लीजिए ये मुंह है आपका, नीचे चले आए, ये मान लीजिए आपका पेट है और आपका इधर नीचे चले आए, ठीक है। चलिए तो ये माउथ है, आपने खाना खाया, आपने खाना खाने के बाद क्या हो जाएगा, सलाइवा मिलती है, अगर डाइजेशन बनेगा, फिर आपका यहाँ पर क्या बनेगा, पेट होगा, स्टमक होगा, जहाँ पर बाइल जूस मिलेगा। इसके बाद आपका जो आपकी छोटी आंत होती है, छोटी आंत जो फैली होगी, ये छोटी आंत में क्या होता है, यहाँ पर, यहाँ पर आपके न्यूट्रिएंट जो हो जाते हैं, न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। इसके अलावा जो रहा, रहा बचा जो डाइजेशन होता है वो यहाँ पर आके क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। डाइजेशन भी पूरा क्या हो जाएगा, यहाँ पे आके खत्म हो जाएगा। इसके बाद जो भी हमने पानी पिया है, जो भी हमने दूध पिया है, जो भी हमने कॉफ़ी पी है, जो भी हमने खाना खाया, दाल खाई है, इसमें पानी तो होता ही होता है ना, तो पूरा खाना एक लिक्विड फेज में पहुंचता है। किसके पास में, बड़ी आंत में पहुंचता है। किसके पास पहुंचता है बेटा, बड़ी आंत में पहुंचता है। किसके पास पहुंचेगा बेटा, ये बड़ी आंत में पहुंचेगा। किसके पास खाना पहुंचेगा, ये बड़ी आंत में पहुंचेगा।
ठीक है, बड़ी आंत में पहुंचता है यहाँ पे खाना। बड़ी आंत पहुंचने के बाद यहाँ पे तीन कॉलम इसके होते हैं, एक कॉलम ये होता है, एक कॉलम ये होता है, ये फर्स्ट कॉलम होता है, इसको बोलेंगे हम लोग वर्टिकल कॉलम बोलते हैं, और ये आपका हॉरिजॉन्टल कॉलम होता है। अब देखो इसमें पहुंचने के बाद क्या होता है कि बड़ी आंत का काम होता है कि जितना भी खाने में क्या है पानी है, जितना भी खाने में पानी है, जितना भी खाने में आपके सॉल्ट वगैरह है, इनको सबको क्या करना, एब्जॉर्ब करना। और एब्जॉर्ब करके ये भेजेगा किसके पास में, ये भेज देता है हमारे किडनी के पास में। कहाँ भेजेगा ये, किडनी के पास भेजेगा। और किडनी फिर क्या करेगी, इसको फिल्टर करेगी, और फिल्टर करने के बाद पानी आपका यूरिन के रास्ते चला जाता है आपका बाहर, और आपको जो स्टूल होता है वो आपका स्टूल के रास्ते चला जाता है, आपके बाहर चला जाता है। तो कभी कभी सुना होगा आपने लूज मोशन हो गया, और लूज मोशन में आपको वीकनेस होने लगती है। तो लूज मोशन में क्या होता है कि आपके जितने भी आपके सॉल्ट जो एब्जॉर्ब होने चाहिए बड़ी आंत के द्वारा, जो पानी एब्जॉर्ब होना चाहिए बॉडी के द्वारा, वो नहीं हो पाता है, और यहाँ से पूरा पानी, पूरा सॉल्ट आपको लूज मोशन के थ्रू बाहर हो जाता है। तब आपको हिदायत दी जाती है कि आपको क्या पीना चाहिए, आपको कौन सा W H O R S का घोल पीना चाहिए, नींबू पानी पीना चाहिए, इसीलिए बोला जाता है, राइट, ताकि शरीर में वीकनेस ना हो। फिर इसका फंक्शन जब ठीक हो जाता है तो फिर से सब चीज़ें ठीक हो जाती हैं, राइट। आपका हो जाएगा water is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल आपका अगला आता है यहाँ से कि haemoglobin is the protein inside red blood cells that carries. Haemoglobin लाल रक्त कोशिकाओं के अंदर का प्रोटीन होता है जो किसको वहन करता है, हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन का काम होता है बेटा किसको, ऑक्सीजन को लेके जाना। ऑक्सीजन को लेके जाना बेटा किसका काम होता है, हीमोग्लोबिन का होता है, राइट। चलिए बढ़िया, आगे देखते हैं इधर। What is the process of the removing air out of the respiratory system. श्वसन तंत्र से वायु को बाहर निकालने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? रेस्पिरेशन कहेंगे, इनहेलेशन कहेंगे, एक्सहेलेशन कहेंगे, या नन ऑफ द एबव कहेंगे, जरा बताइए। श्वसन तंत्र से वायु को बाहर करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? चलिए, श्वसन तंत्र से वायु को बाहर करने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे? एक्सहेलेशन कहेंगे, वेरी गुड। तो इनहेल का मतलब होता है अंतःश्वसन, सांस लेना, सांस लेना हो जाएगा, और आपका एक्सहेल का मतलब हो जाएगा सांस छोड़ना। क्या हो जाएगा मतलब इसका, सांस छोड़ना हो जाएगा। ठीक है बात, आगे बढ़ेगा। रिस्पायरेशन का मतलब हो जाएगा सांस अंदर बाहर करना। तो आंसर क्या हो जाएगा, C is the right answer. निःश्वसन, निःश्वसन is the right answer. आगे बढ़ते हैं इधर, सवाल आपका आता है कि the humans main excretory product is, मानव का मुख्य उत्सर्जन उत्पाद क्या होता है? अमोनिया होता है, यूरिया होता है, यूरिक एसिड होता है, या फिर बोले तो अमोनिक एसिड होता, अमीनो एसिड होता है। इनमें से क्या हो जाएगा आपका ह्यूमंस का मेन एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट? तो ह्यूमन का जो मेन एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट होता है उसको होता है आपका कौन सा, यूरिया होता है। मनुष्य क्या करता है, यूरिया बाहर निकालता है। क्या करता है, यूरिया को बाहर निकालता है। और अमोनिया को, अमोनिया को पहली बात किसमें कन्वर्ट करेगा, अमोनिया को कन्वर्ट करेगा किसमें, यूरिया में कन्वर्ट करेगा।
ठीक है बात, आगे बढ़ते हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आता है आपके सामने कि the spinal cord is protected by, जो रीढ़ की हड्डी होती है पीछे हमारी जो रीढ़ की हड्डी होगी, रीढ़ की हड्डी किसके द्वारा क्या की जाती है, प्रोटेक्ट की जाती है, सुरक्षित की जाती है? आ, कपाल के द्वारा, मेडुला ऑब्लंगेटा के द्वारा, माइलिन शीथ के द्वारा, या बोले तो वर्टेब्रल कॉलम के द्वारा, जरा बताइए, वर्टेब्रल कॉलम। तो ये इस तरीके से आपकी जो हड्डी होती है यहाँ पर रीढ़ की हड्डी पाई जाती है इस तरीके से, ये रीढ़ की हड्डी होती है, इसमें ऐसे करके खांचे बने होते हैं ये मूवमेंट के लिए, और इसके बीच में क्या होता है हमारा स्पाइनल कॉर्ड इसके बीच में होती है, याद रखिएगा इसके बीच में हमारी क्या होगी, स्पाइनल कॉर्ड होगी। इस पूरे कॉलम को क्या बोलते हैं हम लोग, वर्टेब्रल कॉलम बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको, वर्टेब्रल कॉलम बोलेंगे या कशेरुकीय स्तंभ बोलते हैं। तो ये जो हड्डी होती है ना हड्डी, ये इसीलिए होती है कि इसके बीच से क्या हो जाए, इसके बीच से ये पाइपलाइन होती है, इस पाइपलाइन के बीच से क्या होते हैं तार जो कि दिमाग से आते हैं, वो इसी से तार अंदर दिमाग में आएंगे और यहीं से हमारी बॉडी को क्या करेंगे, कंट्रोल करते हैं। ठीक है, बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं बेटा यहाँ से कि the vitamin that helps in the curing beri beri, beri beri, beri beri की रोकथाम के लिए कौन सी विटामिन जिम्मेदार होगी? तो बी से क्या हो जाएगी, बेरी बेरी हो जाएगी, बेरी बेरी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक ही बात करें तो आपका ब्लाइंडनेस हो जाएगी, ब्लाइंडनेस हो जाएगी। सी की बात करें तो स्कर्वी हो जाएगी, स्कर्वी नामक रोग हो जाएगा। डी की बात करें तो आपका रिकेट्स हो जाएगा, रिकेट्स इज द आंसर। ठीक है बात, आगे बढ़ते हैं, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यहाँ से आता है बेटा कि what is the scientific name of the cow, गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? बॉस इंडिकस, जाफराबादी, साहिवाल और द रेड सिंधी। इनमें से साइंटिफिक नेम गाय का क्या हो जाएगा? Bos indicus, Jafarabadi, Sahiwal and the red Sindhi. चलिए लगाएं जल्दी बेटा फटाफट। आर के अलाइस, पीहू, अभय और दानिया खान, आंसर दीजिए बेटा जल्दी से। चलो लगाइए बेटा आंसर, चलो जल्दी लगाओ। बॉस इंडिकस, बॉस इंडिकस आपका क्या हो जाएगा, गाय का आपका क्या हो जाएगा, साइंटिफिक नाम हो जाएगा। ये जो तीनों दे रखी हैं क्या हो जाती हैं, प्रजाति दे रखी है आपको, क्या दे रखी है, प्रजातियां दे रखी हैं आपको, जो यहाँ पे दे रखी हैं वो क्या है बेटा, प्रजातियां हैं, राइट, प्रजातियां। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला सवाल देखते हैं इधर। अगला क्वेश्चन आता है आप लोगों से कि farad is the unit of, farad किसकी इकाई होती है? फराड, फराड, माइक, फराड, फराड बेटा किसकी हो जाएगी, मैं आपकी कैपेसिटेंस को जाएगी। कैपेसिटेंस को किसमें नापते हैं हम लोग, फराड में नापते हैं। किसमें नापेंगे हम लोग, फराड में नापते हैं। तो B is the correct answer हो जाएगा इसका। कैपेसिटेंस किसमें नापेंगे हम लोग, फराड में नापेंगे। बोलो हाँ या ना? ना ना ना, कैपेसिटेंस होगा फराड। मैग्नेटिक फ्लक्स का तो बीबर होता है, इसका तो बीबर हो जाएगा, बीबर, ठीक है, बीबर हो जाएगा। B is the right answer, capacitance, right. आगे बढ़ते हैं। What is the SI unit of viscosity?
श्यानता की एसआई यूनिट क्या होती है? आपकी विस्कोसिटी की बात करें तो विस्कोसिटी की इकाई क्या होगी? पास्कल हो जाएगी, पास्कल हो जाएगी या फिर जूल हो जाएगी या फिर बॉट हो जाएगी या फिर पोइस हो जाएगी। क्या होती है हमारी विस्कोसिटी? विस्कोसिटी का मतलब होता है श्यानता। कोई भी लिक्विड जो है कितना गाढ़ा है, कितनी आसानी से वो ट्रेवल कर सकता है, उसको क्या बोलेंगे? विस्कोसिटी बोलेंगे। कोई गाढ़ा है और धीमे धीमे आगे बढ़ रहा है उसको क्या बोलेंगे? ज़्यादा विस्कस बोलेंगे। कोई बहुत तेजी से बढ़ रहा है उसको क्या बोलेंगे? कम विस्कस बोलेंगे। तो आंसर हो जाएगा आपका पोइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Poise is the unit of the viscosity. Pascal यहाँ पे प्रेशर का हो जाएगा, पास्कल फॉर द प्रेशर, दबाव। जूल हो जाएगा आपका एनर्जी का हो जाएगा या किसी भी वर्क का हो जाएगा, कार का हो जाएगा, ठीक है। बॉट की बात करें, बॉट आपका पावर का हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला सवाल देखते हैं यहाँ से बेटा कि the speed of a car at any instant can be determined by its speedometer. किसी भी समय पर कार की कौन सी गति उसके स्पीडोमीटर द्वारा निर्धारित किया जा सकता है? स्पॉन्टेनियस स्पीड, इंस्टेंटेनियस स्पीड, या बोले तो यहाँ पर मैक्सिमम स्पीड, या बोले तो यहाँ पर नेचुरल स्पीड, यहाँ से कौन सा आपका हो जाएगा डिटरमाइंड किया जाएगा इसके स्पीडोमीटर के द्वारा। तो जो भी हमारी आपकी इंस्टेंटेनियस स्पीड होती है, जैसे कि आपने देखा होगा मीटर कैसे करेगा, ऐसे ऐसे डिफ्लेक्ट करता है ना इस तरीके से, तो 100, 150, 140, 120, 130, ऐसे जो आपके क्या हो जाते हैं मीटर जो डिफ्लेक्ट करता है उसको हम लोग इंस्टेंटेनियस स्पीड बोलते हैं, जो किसी भी टाइम पर आपकी क्या की जाती है, जांची जाती है, राइट। इसको बोलेंगे हम लोग इंस्टेंटेनियस बोलेंगे। क्या बोलेंगे? इंस्टेंटेनियस या तत्कालिक बोलेंगे। B is the answer. Dania Khan ने आंसर सही दिया है, बाकी सबने गलत दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगला सवाल आता है आपके सामने कि a falling drop of a rain water acquires the spherical shape due to, बारिश की बूंदों का आकार किसके कारण गोलाकार होता है? <clears throat> बारिश की बूंदें, ये बारिश की बूंदें बूंदों का पानी नहीं, ये बारिश का पानी, पानी की बूंदें, बूंदें तुझे ही ढूंढें। तो क्या होता है बेटा? गोल। गोल क्यों होता है? किसके कारण? सरफेस टेंशन के कारण, पृष्ठीय तनाव के कारण क्या हो जाती है? गोल हो जाती है, राइट। पृष्ठीय तनाव सरफेस टेंशन के कारण यहाँ पर क्या हो जाएंगे? गोल हो जाएंगे, राइट। आगे बढ़ते हैं। The power of retaining magnetism even after the removal of the magnetizing force is called, जरा बताएं। चुंबकीय बल को हटाने के बाद भी चुंबकत्व बनाए रखने की जो शक्ति होती है वो क्या कहलाई जाती है? जैसे कि आप एक पेचकस लीजिए, उस पेचकस को चुंबक पे घिसिए या चुंबक के साथ कुछ टाइम तक रख दीजिएगा, उस पेचकस में या उस, उस मेटल में भी चुंबक के कुछ गुण आ जाएंगे थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए। तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग? क्या बोलेंगे? रिटेंटि-, रिटेंटिविटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? रिटेंटिविटी बोलते हैं। इसको बोलते हैं धारणशीलता। धारणशीलता या रिटेंटिविटी होती है, परिभाषा होती है, नोट करिएगा।
Retentivity is the right answer, very good Meenal Devgade, Meenal Devgade और दानिया खान ने सही आंसर दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Acceleration due to gravity which as the object moves, moves away from the planet of the surface. जब गुरुत्वाकर्षण क्या हो जाएगा, जब मान लीजिए कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर पृथ्वी से ऊपर जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ऊपर तरफ जा रहा है, तो आप बताइए फटाफट गुरुत्वाकर्षण बल में क्या चेंजेस आएंगे? ये इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, या बोला जाए तो पहले इंक्रीज होगा फिर डिक्रीज होगा, तो क्या हो जाएगा? चलिए, तो जब भी कभी ऑब्जेक्ट आपका ऊपर जाएगा, पृथ्वी से दूर जाएगा, तो जैसे मान लीजिए पृथ्वी की क्या है, ये हमारा क्या है, हमारी सरफेस है, तो ऑब्जेक्ट मान लीजिए ऊपर जा रहा है तो ग्रेविटी डिक्रीज होगी। ऑब्जेक्ट अगर पृथ्वी के अंदर जा रहा है नीचे तक, तो भी ग्रेविटी क्या हो जाएगी, यहाँ पर डिक्रीज हो जाएगी। दोनों केस में ग्रेविटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाएगी। आंसर क्या हो जाएगा, डिक्रीज रैपिडली, शीघ्रता से क्या करेगी, घटेगी, शीघ्रता से क्या हो जाएगी, घटेगी, right, B is the right answer. आगे बढ़ते हैं इधर। अब boy thrown a ball from the ground to the roof of a building. एक लड़का खड़ा हुआ, एक बिल्डिंग है यहाँ पर, मान लीजिए ये बॉय खड़ा हुआ है, इसने क्या किया, गेंद फेंकी ऊपर, कहाँ पर, इसके रूफ टॉप पर फेंकी, ठीक है। The work done by the force of the gravity on the ball will be. एक लड़का एक गेंद को एक इमारत की छत पर जमीन से फेंकता है, गेंद पर गुरुत्वाकर्षण बल कितना लगाया जाएगा? पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, या फिर जीरो होगा, या फिर नन ऑफ these होगा, जरा बताइए। चलिए जीरो होगा, देखते हैं। नेगेटिव होगा, कैसा होगा, नेगेटिव होगा, ध्यान दीजिएगा। आपने क्या किया, आपने क्या बोला, आप, आपने क्या किया, आप बॉल को कहाँ फेंका, ग्राउंड से रूफ की तरफ फेंका। किस तरफ फेंका आपने, रूफ की तरफ फेंका। देखिए, देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से। आपने क्या फेंका, मान लीजिए इधर फेंका, जैसे कि मान लीजिए इधर फेंका, ठीक है, ऐसे फेंका, मान लीजिए ऊपर फेंका ऐसे करके, ठीक है। आपका जो एमजी लग रहा है फोर्स, वो कैसा लग रहा है, इधर एमजी लग रहा है। डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट आपका ऊपर हो रहा है, ऊपर तरफ हो रहा है। बीच में एंगल कितना बन रहा है, 180 डिग्री बन रहा है। और जब एंगल 180 डिग्री बनेगा तो क्या होगा बताइए जरा, कैसा वर्क डन होगा, कैसा वर्क डन होगा? ग्रेविटी के द्वारा पूछा ना इसने, क्या पूछा, गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य। तो गुरुत्वाकर्षण तो हमेशा नीचे की तरफ लगेगा भाई, गुरुत्वाकर्षण तो हमेशा नीचे की तरफ लगेगा। एक फोर्स और लगेगा जो कि इस पे लग रहा है, जब ऊपर जा रहा है तब, जो ऊपर जा रहा है वो उसको छोड़ दीजिए, उसके द्वारा जो कार्य होगा वो तो होगा। अभी पूछ रहा है ग्रेविटी के द्वारा, तो जब आपकी बॉल आपकी ऊपर जा रही होगी तो ग्रेविटी नीचे की तरफ लगेगी और आपका जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो ऊपर की तरफ हो रहा है, हाइट की तरफ बढ़ रहा है, दोनों के बीच में कितना एंगल बन रहा है, 180 डिग्री बन रहा है। तो वर्क डन कैसा होगा, नेगेटिव होगा। बोलो हाँ या ना, नेगेटिव होगा नहीं होगा? समझ गए नहीं समझ गए बात, समझे कि नहीं समझे जरा बताइए। हाँ ऊपर फेंक रहा है, ऊपर फेंक रहा है, ऊपर फेंकेगा तो कैसा हो जाएगा, नेगेटिव होगा। अब मान लीजिए मैं ऊपर बैठ से खड़ा हुआ हूँ किसी बिल्डिंग के ऊपर और मैं इसको नीचे फेंकता हूँ, कैसे फेंकूंगा इसको, मान लीजिए मैं नीचे फेंकता हूँ और जब मैं नीचे फेंकूंगा तो कैसा होगा जरा बताइए।
तब क्या हो जाएगा, हमारा डिस्प्लेसमेंट भी नीचे हो रहा है, हमारा जी भी नीचे लग रहा है, हमें तीसरा वाला फोर्स भी नीचे तरफ लगा रहे हैं, तीनों के बीच में जो एंगल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री हो जाएगा। और जब तीनों के बीच में एंगल जीरो डिग्री होगा तो फोर्स कैसा होगा, वर्क डन कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि तब आपका जीरो होगा। ठीक है बात, हाँ या ना? चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक्सरेज कैसी होती हैं, एक्सरेज तरंगों की बात की जा रही है, एक्सरेज कैसी होती है, एक्सरेज आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होती है। कैसी होती है इसमें, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होती है, विद्युत चुंबकीय होती है आपकी कौन सी, एक्सरेज। ठीक है, third one is the right answer. आगे बढ़ते हैं। Good absorbers of heat are, ऊर्जा के अच्छे अवशोषक क्या होते हैं, ऊर्जा के अच्छे अवशोषक क्या होते हैं, तो जो आपके ऊर्जा के अच्छे अवशोषक होंगे उतने ही अच्छे वो क्या हो जाएंगे, उसके एमीटर होंगे। जैसे कि black body, black body radiation पढ़ा होगा आप लोगों ने, ब्लैक बॉडी या काली वस्तु। तो जो काली वस्तुएं होती हैं, जो ब्लैक बॉडीज होती हैं, ये जितनी जल्दी ऊष्मा को अपनी तरफ खींचती हैं उतनी ही जल्दी ऊष्मा को क्या करेंगे, ये बाहर की तरफ छोड़ती हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, good absorber are always a good emitter. यहाँ देखिएगा, C is the right answer. Good absorber are always a good emitter हो जाएंगे, तो C is the right answer. बोलो हाँ या ना? ठीक है बात, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। Total internal reflections take place when the light travels from which to which. कुल आंतरिक परावर्तन तब होता है जब प्रकाश कहां से कहां तक यात्रा करता है। मैंने बताया था आप लोगों को कि जब लाइट आपकी डेंसर मीडियम से, डेंसर मीडियम से आपकी रेयर मीडियम में जाएगी, जाना इसको ऐसे चाहिए बट ये ऐसे चली जाएगी, तब क्या हो जाता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है डेंसर टू रेयर। अगर एयर से ग्लास जाएगी तो एयर आपका रेयर हो जाएगा, ये डेंसर हो जाएगा। डायमंड से ग्लास में आपका क्या जाएगी, आपका डेंसर हो जाएगा, ये रेयर हो जाएगा। वाटर से ग्लास में जाएगी तो रेयर टू डेंसर हो गया, और ये रेयर टू डेंसर हो गया। मतलब डायमंड से जब ग्लास में जाएगी, डायमंड से ग्लास में जाएगी तो क्या हो जाएगा बेटा, टेलीग्राम चैनल सर्च नहीं होता, मैं आपको भी दे रहा हूँ टेलीग्राम चैनल, एकदम don't worry. ये रहा, देखिए मैं डाल दिया टेलीग्राम चैनल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है दोस्त, तो ये आपके कुछ क्वेश्चंस थे आपके। ठीक है, आगे आपको कोई डाउट हो बताइएगा। इसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, क्लास को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। ये वाला सवाल है ना, कौन सा सवाल था यहाँ पर, ये वाला है ना डायमंड ग्लास वाला। इसी सवाल से क्या करेंगे हम अगली क्लास में क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। आपके बहुत सारे सवाल हैं यहाँ पर, तो उसको हम लोग अगली क्लास में करेंगे इसके आगे। और science को ऐसा कर देंगे कि science यार हमारी जो bihar पीसीएस में तीस को तीस क्वेश्चन जो आ रहे हैं, कितने आ रहे हैं, तीस क्वेश्चन, अट्ठाईस क्वेश्चन, सत्ताईस क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, वो सत्ताईस, अट्ठाईस और तीस क्वेश्चन है, वो क्या करें हम लोग कंप्लीट करें उसको, राइट, ताकि हमारा एक भी सवाल गलत ना हो। ठीक है, और आज आपका मौका है testbook पास खरीदने का, बारह महीने की जगह पर आपको अठारह महीने का आज की वैलिडिटी मिलेगी, इसको खरीद लीजिए। testbook पास को लिंक आपको दिया होगा डिस्क्रिप्शन में, और मेरा कोड Coupon Code लगा दीजिएगा APS पास, यहाँ पर आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो तीन सौ निन्यानवे की जगह पे पड़ेगा आपको कितने का, तीन सौ साठ का पड़ेगा। और इसी के साथ साथ में टेलीग्राम ग्रुप जो हमारा है APS sir testbook, इसको क्या करिए आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है बात, चलिए डिटेल में कब से स्टार्ट होगा, बहुत ही जल्द आपका, शायद next to next next week या नेक्स्ट वीक के एंड में आपका डिटेल वाइज टॉपिक वाइज आपका शुरू हो जाएगा, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए उसमें। ठीक है, अब एकदम शुरू, एकदम परेशान मत होइए, डिटेल में पढ़ेंगे एकदम, राइट।
वाटर से एयर जाती है तब भी हो जाता है, एकदम से रेयान तब भी हो जाएगा वाटर टू एयर। और कमेंट बॉक्स में आपको क्लास कैसी लगती है, क्लास में आपका फीडबैक क्या है और, और आपको क्या क्या फीडबैक आपका आता है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट आप जरूर करिए। इसके साथ साथ में अपने ग्रुप्स में हर जगह क्लास को क्या करिए, शेयर करिए testbook bihar चैनल को। और सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो आप लोग क्या करिएगा, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। Critical angle greater than 90 degree, एकदम सही बात है रेयान, क्रिटिकल एंगल आपका 90 डिग्री ज़्यादा हो जाएगा तब हो जाएगा, ठीक है बात। चलो फिर यार क्लास को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अपन फिर से कितने बजे, 2 बजे daily only on testbook bihar के bihar पर, ठीक है बात। चलो फिर bye bye, tata, take care guys.